ये Silicosis बीमारी जो है इसके साथ जो कई श्रम कानून संबंधित है, लिंक है। तो श्रम कानून का है, पहला है कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस। इसमें क्या है, इसमें आ, इस अधिनियम का जो तीसरी सूची है, तीन ठो सूची है, उसमें Silicosis का जिक्र है। अर्थात Silicosis एक पेशागत लाइलाज बीमारी है और आ, उसमें एम्प्लॉइज कंपेंसेशन एक्ट उन्नीस सौ तेईस के तहत उनको मुआवजा देने की प्रावधान है। तो उसका प्रावधान कैसे है, वो कैसे मुआवजा देने का तय करता है? एक मजदूर तो एक साथ, क्योंकि ये एक लगातार बढ़ने वाली बीमारी है, एक्सीलरेटेड डिजीज है, जैसा first gear, second gear, third gear, fourth gear, तो ये उसका जो लंग्स है, उसका जो फेफड़ा है, कितना प्रतिशत वो अपाहिज हो गया, माने विकलांग हो गया, कितना प्रतिशत वो डिसेबल्ड हो गया, हाँ, उसके आधार पर मुआवजा देने की प्रावधान है।
मैं दिनेश श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं आपका अपना ADLive. झारखंड में वह बीमारी, क्योंकि यहाँ मिनरल का भंडार है और मिनरल के कारण वह बीमारी का ट्रेस करने और ट्रेस करने के बाद इलाज करना और इलाज करने के बाद उसका मुआवजा दिलाना, और मुआवजा मिलेगा कि नहीं मिलेगा लेकिन आपका फाइल ज़रूर बन बन जाएगा। समित कुमार कार जी इसी विषय में काम करते हैं। ओसाब इंडिया जो इस संगठन का काम है, जो Silicosis जो बीमारी है वह मजदूर को पता भी नहीं चलता है कि वह Silicosis की वह बीमारी का भंवर में फंस चुके हैं। जब उनको पता चलता है मजदूर को, तो वह किसी हॉस्पिटल में जिंदा लाश के समान सोए रहते हैं और जब उनका देहांत होता है तब बड़ा सा फाइल बन जाता है, राज्य सरकार के पास जाता है, केंद्र सरकार के पास जाता है और वह फाइल धूल पर धूल छाट, उसमें धूल लग जाता है, लेकिन मुआवजा अभी तक नहीं मिला। स, इसी विषय में आज बहुत बड़ी वर्कशॉप था, क्योंकि संगठन को तो पता है कि Silicosis क्या होता है, लेकिन वह मजदूर को नहीं पता होता है कि Silicosis क्या होता है। इसी विषय में आज हम बात करते हैं कि सर आज आपने क्या वर्कशॉप रखा था?
हमारी संस्था का पूरा नाम है occupational safety and health association of Jharkhand.
इस संस्था में झारखंड में कितने लोग काम करते हैं इस संस्था में?
इस संस्था मैं बताता हूँ बहुत ही कम रिसोर्सेज पे काम करते हैं।
अभी कितने जन हैं?
अभी हमारे पास चार पांच लोग ही है जो काम करते हैं।
ये चीज़ बताइए, इसमें आपके जैसे नॉलेज, आप जैसे और कोई है? अगर आप नहीं रहेंगे, आपका भी हेल्थ बहुत तेज हो जा रहा है, तो बताइए इतने बड़े मजदूर का कौन देखेगा?
नहीं, यही तो चिंता का विषय माने एक है, इसीलिए तो ट्रेनिंग का व्यवस्था किया कि आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको समझना होगा। हम लोग यूनियन यूनियनाइजेशन का प्रोसेस शुरू किया तो झारखंड लेबर यूनियन का फॉर्मेशन हुआ। अभी गांव-गांव में झारखंड लेबर यूनियन बनेगा, क्योंकि हम लोग कोई लेबर कॉन्फ्लिक्ट इंडस्ट्री में नहीं चाह रहे थे, लेकिन इन्होंने मजबूर कर रहा है। आज जो वर्कशॉप का विषय ये था कि उनको आम सशक्तिकरण हमारा मुख्य विषय था। सशक्तिकरण का अर्थात ये है, हम उसको चर्चा की आज, जो Silicosis जो एक पेशागत लाइलाज बीमारी है, इस बीमारी के साथ जितना भी श्रम कानून है, है Factories Act nineteen forty eight, E S I Act for nineteen forty eight, Employees Compensation Act nineteen twenty three and ये जो माइनिंग एक्ट फिफ्टी टू, ये सारे एक्ट जो है ये Silicosis से संबंधित है। आ, जो फैक्ट्रीज एक्ट नाइनटीन फोर्टी एट जो आज ट्रेनिंग ट्रेनिंग दरमियान चर्चा गोष्ठी के दरमियान बताया गया कि फैक्ट्री एक्ट अड़तालीस, जिसका हिंदी नाम है कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस, इसके तहत इसमें इसका जो थर्ड शेड्यूल है, तीन ठो डिजीज़ का सूची है, उसमें Silicosis पेशागत एक बीमारी के रूप में वो वहाँ शेड्यूल्ड है, माने उस सूची में शामिल है। तो और प्रावधान क्या है, जो मजदूर Silicosis से आक्रांत हो जाएगा, एम्प्लॉयज़ कंपेंसेशन एक्ट नाइनटीन ट्वेंटी three के तहत वहाँ उनको मुआवजा देने की प्रावधान है। सवाल है कि अब ये भी प्रावधान उनको समझाया गया है कि कैसे मजदूर जो कारखाना जो nineteen factory act nineteen forty eight जो है वो परिभाषित करता है कारखाना किसको कहा जाता है, नियोक्ता है, उसके अधीन अगर दस वर्कर विथ इलेक्ट्रिसिटी बिजली के सहित काम करता है, माने वहाँ उत्पादन प्रणाली में उत्पादन की प्रक्रिया में बिजली की आवश्यकता हो और वो दस मजदूर काम करता है तो उसको फैक्ट्री उसको फैक्ट्री का संज्ञा दी जाती है। ये जो Silicosis डिजीज़ है एक नोटिफाइबल डिजीज़ है। नोटिफाइबल अर्थात अगर कोई चिकित्सक, कोई भी चिकित्सक Silicosis डिजीज़ को आइडेंटिफाई कर सकता है, चिन्हित कर सकता है, लेकिन उनको क्या करना पड़ता है, इंस्पेक्टोरेट ऑफ फैक्ट्रीज़ को सूचित करना पड़ता है, चीफ इंस्पेक्टर ऑफ फैक्ट्रीज़ को, कि हमने ये ये लोगों को देखे हैं उसमें Silicosis पाया गया है।
लेकिन ये आपने दो तीन मजदूर का मुआवजा के लिए ऊंची आवाज़ तक लड़ा, मानव अधिकार टीम ने यहाँ के उपायुक्त को भी संज्ञान में लिया, क्या उसके बाद भी क्या मुआवजा मिला है?
हाँ, मिला है। अभी तक हमने दो करोड़ का मुआवजा राशि दिलवाया है।
मिला है। हाँ।
अब अभी उनको सूची पढ़ के सुनाया गया है। छत्तीस लोगों को, छत्तीस सैंतीस लोगों को मुसाबनी के लोगों को मिला, एक डुमरिया के लोगों को मिला, गमारिया के दस लोगों, गमारिया कांडरा के दस लोगों को मिला, चांडिल और चाईबासा के एक एक करके दो लोग मजदूरों को मिला, मजदूरों के जो आश्रित है उनको मिला।
कितना दिन लगता है प्रोसेस में?
हमारे यहाँ जो रेगुलेटरी मैकेनिज्म है, रेगुलेटरी मैकेनिज्म रेगुलेटरी एजेंसी कहा जाता है, जो फैक्ट्री इंस्पेक्टोरेट को बोला जाता है, जो उनका यहाँ का इंस्पेक्ट फैक्ट्री इंस्पेक्टर्स होते हैं या डेप्यूटी इंस्पेक्टोरेट होते हैं, डेप्यूटी इंस्पेक्टर होते हैं, चीफ डेप्यूटी चीफ इंस्पेक्टर होते हैं। फिर आपका जो स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है वो अपना जिम्मेदारी नहीं निभाता है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कोई जिम्मेदारी नहीं निभाता है, एकदम ग्रॉस लापरवाही के कारण देरी होता है।
लेकिन मजदूर को तो इंतजार करना पड़ेगा, उनके परिवार वाले को, कि चौदह साल बारह साल का, ये तो फैक्ट है।
नहीं वो हाँ वो नहीं लगे। मैं आपको बताऊं, अभी तीन चार दिन पहले हमें बुलाया गया था आपका लीगल सेल से, दो हज़ार उन्नीस में जिनको हम कागजात दिया था, माने एक्सरे डिजिटल इमेज भेजा गया था सुपरिटेंडेंट के नाम से, इस महीना वो कागज वो सुपरिटेंडेंट को ऑफिस से लीगल सेल को भेजा गया कि आठ लोग Silicosis चिन्हित हुआ है। देखिए ये इंटेंशनली करते हैं, क्योंकि हम दो हज़ार उन्नीस का तीस सितंबर को उनको ईमेल करके भेजे थे और उन्होंने सरकार को, मानवाधिकार कमीशन को ये लिख के दिया था कि हमने उनको सहयोग नहीं किया तो इसीलिए वो उन्होंने हमारा केस बंद कर दिया था। लेकिन देखिए जो केस बंद हो गया उसी केस पर, हाँ उसी केस पर उन्होंने बताया कि सात आदमी का होगा, माने डुमरिया का सात लोगों को होगा। तो अब उनके लिए वो आपका पैसा जो है राज्य सरकार से, माने जो जो ये है माने फाइनेंस डिपार्टमेंट से वो पैसा का मांग करेंगे। लेकिन सवाल है, हम तो छोड़ेंगे नहीं, हम तो लिखेंगे जो आपको एक झूठा आरोप पे केस बंद करा दिया था और वही अब ये करने जा रहा है, इसका मतलब इनका इंटेंशन पर सवाल है। Silicosis चिन्हित नहीं करने के पीछे सबसे बड़ा कारण है, जैसे Silicosis डिजीज़ है ना, ये पदाधिकारी अफसर का भ्रष्टाचार उसी है, माने ये भ्रष्टाचार से इतना लिप्त है, मैं नहीं कर रहा हूँ। जो सी बी आई का रिटायर्ड डायरेक्टर थे, जो ऑनरेबल मेंबर थे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का, उन्होंने चौदह फरवरी दो हज़ार बारह को जब रीजनल रिव्यू मीटिंग हो रहा था, उन्होंने इस बात का जिक्र किया था कि इतना भ्रष्टाचार का आलम है कि रिकॉग्नाइज वो डायग्नोस नहीं करता। कुणाल कुमार सिंह का बात कर लीजिए, कुणाल कुमार सिंह को डॉक्टर सत्रह तारीख को देखते हैं और सत्रह तारीख को उन्नीस तारीख को उनको रिपोर्ट देता है कि हमको फ़ोन करके बोलते हैं कर बाबू हम Silicosis लिख नहीं सकते हैं, लेकिन Silicosis के जो सिम्टम्स है वो लिख सकते हैं कि उनका फाइब्रोसिस है, उनका ऑक्यूपेशनल हिस्ट्री लिखेंगे, अर्थात वो आपका नाम लिखेगा, आपका पिताजी का नाम लिखेगा, आपका रोड का ठिकाना लिखेगा, आपका आधार कार्ड का नंबर देगा, आपका पैन कार्ड का नंबर देगा, आपका नाम नहीं लिखेगा। ये तो डेलिबरेटली दो कारण हो सकता है, एक है ये इसका मिली भगत है इंडस्ट्री के साथ, या तो ऊपर से कोई तंत्र, सरकारी तंत्र का दबाव है, या तो तीसरी जो है कोई अदर इश्यूज होगा जिसके लिए चिन्हित नहीं करते हैं। लेकिन कुणाल कुमार सिंह मरने के बाद गांव वहाँ के घर वाले हमसे संपर्क किए, हमको पूछा आपका सुझाव क्या है। हम बोला आप लोग उनको बॉडी को पोस्टमार्टम करने के लिए लिखिए। बॉडी का पोस्टमार्टम किया किया करने की बात हुई हुआ और ये लिख के भी दिया है कि उनका सिलिको ट्यूबरक्लोसिस है। तो भाई आप एक बार सिलिको ट्यूबरक्लोसिस नहीं लिखते हैं, सिम्टम्स लिखते हैं, फिर जब मूवमेंट होता है, कैंपेन होता है, थोड़ा मीडिया का दबाव बनता है, तब Silicosis लिखते हैं। फिर जब वो मर जाता है, पोस्टमार्टम कराने का पहले दिन आप बोलते हैं Silicosis है। आप जानते हैं कि वो पोस्टमार्टम से Silicosis कंफर्म होने वाला है, आप तो झूठ बात नहीं चलेगा। कुणाल कुमार सिंह और जगन्नाथ पात्र का ये प्रमाण हो गया है कि वो कृष्णा कृष्णा उद्योग का एम्प्लॉयर था। आप सिर्फ वो पाँच लाख से नहीं होगा, आप उनको एम्प्लॉयज़ कंपेंसेशन एक्ट के तहत देना होगा। हमने कैलकुलेट किया है कुणाल कुमार सिंह का जो सैलरी मिलता था एटीन से ट्वेंटी थाउजेंड, तो उनका वो पाँच लाख जो सरकार देगी वो तो बेसिकली पेनल्टी सरकार देगी मानवाधिकार के कहने पर, लेकिन बाकी जो राशि जो है वो वो जो एम्प्लॉयज़ कंपेंसेशन एक्ट के तहत एम्प्लॉयर को उनको देना पड़ेगा आपको वो बाईस से तीस लाख। तो हमारे पास मैं बता देता हूँ आठ दस ऐसा केसेस है जिसको उन्होंने Silicosis नहीं लिखा था, लेकिन पोस्टमार्टम में Silicosis कंफर्म हुआ और हम सबको मुआवजा दिलाए, तो इनका भी होगा।
आप जैसे नॉलेज, आप जैसे इतना डीप नॉलेज वाला कोई व्यक्ति है जो आपकी जगह में रहेंगे?
देखिए वो तो है, ऐसी बात नहीं कि नहीं है, चाहेगा तो लोग अपना नॉलेज एक्वायर करके कर सकते हैं, लेकिन अगर रुचि रखेंगे तब होगा।
चलिए,
या तो है तो बहुत एन जी ओ है, बहुत ट्रेड यूनियन है, बहुत पॉलिटिकल पार्टीज है, नहीं है, नहीं करते हैं।
लेकिन वो इतना एक्टिव नहीं है। कि पहला बात कि उस पेशेंट को, उस परिवार को आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपको Silicosis हो जाएगा। और उसके बाद डॉक्टर के पास जाइएगा तो डॉक्टर भी आपको लिखेगा नहीं कि Silicosis इनको हो चुका है। उसके बाद डॉक्टर अगर इस जैसे संस्था उस मजदूर के पीछे है तो हो सकता है कि आपको डॉक्टर उस हॉस्पिटल से ट्रांसफ़र करके दूसरा जगह कर देगा, रिम्स में, जो झारखंड की बात कर रहे हैं। और उसके बाद से फिर रिम्स में रिम्स में भी नहीं लिखा जाएगा कि Silicosis है, और उसके बाद अंत में लिखा जाएगा जब उसकी देहांत हो जाएगा, जब पोस्टमार्टम होगा तो उसमें से छोटा चीज़ लिखा जाता है कि इसको Silicosis हो जाता है। और Silicosis होने के बाद फिर वो फाइल की प्रक्रिया चलती है, लंबा प्रक्रिया चलती है, फिर उसको मुआवजा मिलता है। तो यह प्रक्रिया और इतने लेंदी चीज़ आपको मिलेगा, लेकिन तब तक फैक्ट्री मालिक और अपना प्रॉफिट भी कमा रहा है, लेकिन फैक्ट्री पूरी तरह बंद नहीं हुआ है, कोई इसमें एक्शन नहीं होता है और मजदूर फिर उसमें काम करते हैं। वहाँ के मजदूर नहीं होगा, अगल बगल के मजदूर होंगे, लेकिन मजदूर के साथ जो वह दुर्दशा हो रहा है इसका जिम्मेवार कौन। और यह वर्कशॉप उसी विषय में था कि मजदूर को अवेयरनेस करना, मजदूर को जानकारी देना कि आप सरकार से, फैक्ट्री से कैसे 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 करके आप मुआवजा ले सकते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ है कि वह Silicosis आपको नहीं हो, उसके लिए बहुत बड़ा इन्होंने बीड़ा उठाया है और बहुत हद तक इन्होंने सक्सेस भी कर चुका है। लेकिन अंतिम पारी, अंतिम लड़ाई उस मजदूर को लड़ना है जिसको उस फैक्ट्री में काम करता है। तो यह चैनल
क्या नाम है, कहाँ से आए हैं, क्या हुआ था आपके हस्बैंड को?
जी सरस्वती मुर्मू, गुड़ाबंदा। वो भी वो जो सफ़ेद पत्थर जो पाउडर बनते हैं ना, उसी कंपनी में काम किया था छः से सात साल तक। और अभी दो साल से वो बीमारी में ग्रसित है, अभी ठीक नहीं हुआ है।
कुछ भी तरह से मुआवजा उवजा मिला?
जी नहीं,
वहाँ के नेता, मुखिया, सरपंच कुछ हेल्प नहीं किए?
नहीं,
तो अभी कहाँ है दादा?
वो भी घर पर है।
अभी घर पर, तो घर कैसे चल रहा है?
घर अभी वैसा ही चल रहा है जैसे कि वो तो भी काम काज कुछ नहीं कर सकती है। मेरा सास ससुर भी बूढ़ा हो गया है और मेरा एक बेटा भी है, वो पढ़ रही है, उसका खर्चा चलाने के लिए बहुत मुश्किल हो रही है।
तो अभी तक मुआवजा उवजा में कुछ भी आर्थिक सहायता नहीं मिला?
जी नहीं।
अरे कहाँ काम किए थे, क्या बीमारी, कुछ पता चला?
না।
कहाँ किए इलाज विलाज किए? दर्द दे रहा छाती उती में?
হসপিটালে ইলাজ করাইছি।
छाती में दर्द देता है?
হ্যাঁ।
तो डॉक्टर क्या बोला?
ডাক্তার তো বললো যে টিবি হয়েছে, টিবির দাবাই দিল, খালি তো খাই করেও ভালো হয়নি।
कुछ हुआ, दर्द उर्द ठीक हुआ? टीवी की दवाई कुछ नहीं हुआ?
नहीं नहीं।
आपको कुछ क्या हुआ था?
এই छाती दर्द करছে।
अभी तक ठीक नहीं हुआ? कहाँ काम करते थे?
यहाँ जखम फैक्ट्री में, पाथर फैक्ट्री में।
हम्म, कितना पैसा देता था?
और कितना पैसा है, चार सौ टाका दित है हाजिरी।
पैसा हाँ, कितना देता था हाजिरी
तीन सौ।
तीन सौ टाका दित हाजिरी।
एक दिन का?
हाँ।
पी एफ देता था?
ना।
हम्म।
एस आई उसाई कुछ नहीं?
ADLive का वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ADLive की पूरी टीम की ओर से सभी को धन्यवाद। जोहार।